नमस्कार दोस्तों सार्जन फुलिट पे आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे भुजपूरी फिल्म इंडस्ट्री की सबसे फेमस एक्टरसिज में से एक अक्षरा सिंग के बारे में जिनने भुजपूरी फिल्म तबादला सरकार राज और सत्र जैसी फिल्मों के लिए ज लेकिन बिमूल रूप से पतना बिहार की रहने वाली है भुजपूरी अक्टर बिपिन इंदर जीत सिंग उनके पिता है और भुजपूरी अक्टरस नेलिमा सिंग उनकी माता है इसके अलावा उनके एक भाई भी है जिनका नाम केशव सिंग है अक्षरा सिंग ने अपनी पढ़ाई पटना की ही एक स्कूल से की और अपनी स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने 16 साल की उमर में ही एक थेटर ग्रूप को जॉइन कर लिया जहां पर वो एक्टिंग और डांस का अभ्यास किया करती थी साथ ही साथ उन्होंने अपनी ग्राजोशन की पढ़ाई भी पूरी की ग्राजोशन की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा और बहुच अर्चित भोशपूरी एक्टर रभी किशन के साथ वर्ष 2010 की भोशपूरी फिल्म सत्तमेव जैत से अपने एक्टिंग करियर की शरुवात की इस चैलेंजिंग रोड को निभाने के बाद अक्षरा सिंग को लोगोद्वारा खूब सारा प्यार मिला इसके बाद उन्होंने वर्ष 2011 की भूजपूरी फिल्म प्रांड जाए पर वच्चन ना जाए में काम किया फिर उन्हें 2012 क भूजपूरी फिल्म सौगंद गंगा मैया की में भी देखा गया इस फिल्म में काम करने के बाद अक्षरा सिंग ने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और इसके बाद एक के बाद एक भूजपूरी हिट फिल्मों में काम किया जिसमें दिलेर, हम हैं बाके बिहारी एबलमा बिहार वाला पवन राजात रिदेव दिलवाला धड़कन और सत्या जैसी कई भोशपूरी फिल्म में शामिल है अक्षरा सिंग को भोशपूरी फिल्म के अलावा कई टेलिविजन सीरियल में भी देखा गया जिसमें 2015 के टीवी सीरियल काला टीका, सूर्य पुत्रकरन और सर्विस वाली बहु आदेश शामिल है एक क्वालिटी आक्टर्स होने के साथ साथ अक्षरा सिंग एक बहतरीन सिंगर भी है उन्होंने कई भुशपूरी हिट गाने दिये हैं जिसमें कॉल करे क्या और इधर आने का नहीं उनके दो सबसे लोगप्रिय गीत माने जाते है वर्श 2016 में अक्षरा सिंग ने भुशपूरी आलबम दिल बोले बम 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 के कई कानों में अपनी आवास दी जिसके लिए उन्हें कई सारे अवार्ड से भी समानित किया गया जिसमें बेस्ट पॉपूलर सिंगर अवार्ड और बेस्ट फीमेल सिंगर अवार्ड शामिल है इसके अलावा उन्होंने महुआ टीवी चैनल पर प्रसारित होने वारे सिंगिंग रियालिटी शो जिला टॉप की भी मैजबानी की थी दोस्तों आपको बता दें कि भुषपुरी सिनमा की सूपर स्टार पवन सिंग के साथ भुषपुरी फिल्मों में उनकी जोड़ी बहुत लोग प्रिय रही अक्षरा सिंह ने पवन सिंह के साथ कई फिल्मों में रोमンタिक सीन्स किये दोनों में अच्छी दोस्ती हो गई थी और इन दोनों अक्षरा और पवन सिंह की शादी की अफवाउने भी काफी तूल पकड़ी थी लेकिन इसी बीच दोनों के बीच में जगड़े की बात भी सामने आई माना जाता है कि जगड़ा इतना बढ़ गया था कि बात मार पीट तक पहुँच गई पवन सिंग ने अक्षरा सिंग के बाल पगड़कर गसीटते हुए ने दिवार से दे मारा इसके चलते हैं अक्षरा सिंग को काफी चोट भी आई थी इसके बावजूद अक्षरा ने पवन सिंग के खिलाथ कोई F.I.R. दर्ज नहीं करवाई लेकिन फिर दुबारा कभी वो पवन सिंग के साथ दिखाई नहीं थी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सिक्षन में जरूर बताईएगा अक्षरा सिंग से जुड़ी कोई अन्य जानकारी हो तो हमसे जरूर शेयर कीजेगा आपसे मुलाकात होगी फिर किसी अन्य परसनालिटी की बायोगरफी के साथ उनकी जंदगी से जुड़े रोचक किस्सों के साथ तब तक के लिए हमारा साथ देते रहिए शुक्रिया टेक केर